Hello students, good morning, welcome to my YouTube channel. तो जो हमने अभी कल कंपाउंड यूनिट सेल के काउंट करने सीखे थे उनके लिए कुछ प्रॉब्लम्स करेंगे हम न्यूमेरिकल के थ्रू। ये न्यूमेरिकल एक एच बी एस सी में तो पक्का पूछा जाता है न्यूमेरिकल, ठीक है। तो दो प्रॉब्लम सॉल्व करवाऊंगी और उसके बाद आप खुद ट्राई करना। तो देखो बड़े ध्यान से स्टेटमेंट पढ़ना। अ कंपाउंड कह रहा है कि एक कंपाउंड है formed by element A and B, जो कि ए और बी दो टाइप के एलिमेंट से बना है। हैज़ अ क्यूबिक, यानी कि एक क्यूब है, ठीक है। इस क्यूब के अंदर दो तरह के एलिमेंट्स हैं, ठीक है। जो एलिमेंट्स हैं वो दो तरह के हैं, ठीक है, ए और बी, ठीक है। Cubic structure in which A atom are at the corner. जो ए एटम है ना वो कॉर्नर्स पे है, और आपको पता है कि कॉर्नर्स आठ होते हैं ना, तो ये सारे ए एटम है, ठीक है। ए एटम कहाँ पर है? कॉर्नर पर है, ठीक है, of cube. And B atom are the face centre, derive formula. और जो बी है वो फेस पे है, फेस के सेंटर पे है। और फेस कितने होते हैं? सिक्स, एक, दो, तीन, चार, पाँच और एक इसके बैक वाला, ठीक है। बी कहाँ पर है? फेस सेंटर पे, ठीक है। अब देखो ए, इनका फॉर्मूला बताना है हमें, ठीक है। तो ए कहाँ पर है? कॉर्नर्स पे है। कॉर्नर्स के लिए हम क्या करते हैं? One by eight into eight, याद है ना। तो वन, यानी ए तो है वन और बी है फेस सेंटर। फेस सेंटर के लिए क्या करेंगे हम? One by two into six, यानी कि थ्री। तो यहाँ पर जो आपका फॉर्मूला बन के आएगा वो आएगा A ratio B one ratio three. ये इसका आंसर आ गया। और फॉर्मूला क्या बन जाएगा इसका? ए वन बी थ्री या फिर ए बी थ्री, ठीक है। तो ये सॉल्व कर दिया। देखो कितना इजी है इसको सॉल्व करना। मैं पॉज कर देती हूँ, स्क्रीनशॉट ले लो इसका। अब ये वाला सॉल्व करेंगे तो देखो यहाँ स्टेटमेंट है cubic solid is made up of two element X and Y. अब यहाँ पर जो क्यूब है आपकी वो दो एलिमेंट एक्स और वाई से बना हुआ है, ठीक है, एक्स और वाई से। Y present at the corner, ध्यान रखना कौन सा कॉर्नर पर है, वाई है कॉर्नर पर, ठीक है, वाई है कॉर्नर पर। और एक्स कहाँ है? X at the body centre, X यहाँ पर है बॉडी सेंटर पे, बॉडी सेंटर पे, ठीक है। उसका फॉर्मूला निकालना है अब हमें। तो वाई तो वही हो जाएगा, वाई कॉर्नर पे है तो वन बाई एट, तो वाई के लिए तो यही हो जाएगा one by eight into eight is equal to one, ठीक है। लेकिन एक्स के लिए क्या होगा? बॉडी सेंटर, और बॉडी सेंटर मैंने आपको बताया था one into one is equal to one. तो फॉर्मूला क्या बनेगा, रेशो क्या है पहले इनकी, X ratio Y one ratio one, ठीक है। फॉर्मूला क्या बनेगा, एक्स वन वाई वन या फिर एक्स वाई। तो इस तरह से ये सॉल्व करने हैं आपको, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले रही हूँ, ठीक है।